बुल्डोजर पे हर एक पेक्टे की हाथ नहीं फिटो सकते इसके लिए दिल और दिमाग दोनों चहिए बुल्डोजर जैसी चमता और दिर्ड प्रतिक्या जिसमें हो वही बुल्डोजर चला सकता है दंगाईों के सामने नाक रगड़ने वाली लोग बुल्डोजर के सामने वैसे ही पस्त हो जाएंगे आप में चमता थी आपका सेलेक्शन हो गया कोई आपके मार्ग में बैरियर नहीं बना और आपकी योग्यता और चमता के बाद भी अगर कोई बैरियर बनता तो उसी बैरियर को हटाने के लिए तो हम लोग हैं एक यहां पर आएं और आगे भी हम इस बात के लिए आस्वस्त करते हैं प्रदेश की युवाओं को कि उनकी योग्यता और चमता के सामने अगर कोई बैरियर बनेगा उस बैरियर को हटाएंगे उस बैरियर को तोडेंगे और जो लोग फिर भी बेमानी और भरस्टाचार पहलाएंगे तो उनकी संपत्य को कुड़क करके गरीबों में बित्रित करने का काम भी करेंगे कोई गुरेश नहीं करेंगे लेकिन जिन लोगों को औसर मिला उन्होंने पहले पैचान का संकट खड़ा किया अपनी अराजग कदविधियों से अपने भरस्टाचारी कदविधियों से और फिर प्रदेश को दंगों की आग में जोंकने का काम भी किया था प्रदेश के सांति पूर्ण और सुहर्ध पूर्ण माहोल को आपस में ही लड़ाने का काम किया पहले जाती जाती को लड़ाया फिर वर्ग मत और मजहबों को आपस मही भिढ़ाने का काम किया महिनो महिनो दंगों की आग में जुलस्त दा रहा उत्तर प्रदेश तो उत्तर प्रदेश जब सांती और सुहार्द नहीं रहेगा कोई निवेश क्यों करेगा विकास कैसे हो पाएगा पैचान का संकट खड़ा होगा हर तपके का व्यक्ति तबाह होगा और आज ये लोग फिर से अपना रंग और रोगन बगलत बदल करके फिर नए रूप में आपके सामने प्रदेश की जनता को गुमरहा करने के लिए फिर से आना चाहते हैं बुल्डोजर पे हर एक पैक्ते की हाथ नहीं फिटो सकते इसके लिए दिल और दिमाग दोनों चहिए दिल और दिमाग दोनों चहिए बुल्डोजर जैसी चमता और देड़ प्रतिक्या जिसमें हो वही बुल्डोजर चला सकता है दंगाईों के सामने नाख रगड़ने वाले लोग बुल्डोजर के सामने वैसे पस्त हो जाएंगे और इसलिए मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ प्रदेश सरकार ने जो प्रक्रिया अपनाई है पारदर्सी तरीके से अब एक साभी हम यही रखते हैं जनता से जुड़ेवे कोई भी कार्य कोई देर नहीं होनी चाहिए